वेल्कम टू टीवी का पटाका वेल दोस्तों फलक नाज आखिर क्यों हुई अचानक से अपने भाई के खिलाफ जी हाँ दोस्तों फलक नाज लगातार अपने भाई को सपोर्ट कर रही थी और उन्होंने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट के जरीए इस बात को भी साफ किया था क कि पुलिस और न्याय पालिका पर उन्हें पूरे तरीके से विश्वास है जी हाँ उन्हें पूरा विश्वास है कि न्याय पालिका और साथी साथ इंडियन जुडीशिल सिस्टम जो है उनके भाई को एक गलत आरोप में फसने नहीं देगा और ना ही किसी बेगुना को सज ने आया जिसमें फलकनाज ने अपने स्टेटमेंट को बदला और ये कहा कि जो भी इस हाथसे के लिए जिम्मेदार होगा उसे हम जरूर सजा दिलाएंगे तुनीशा वाज माई डियरेस्ट तुनीशा से फलकनाज बहुत जादा प्यार करती थी वो से बेंतहा महबत करती थी वो सच में उनकी लाडली थी और ऐसे में हम सब ने देखा कि जब अंतिम संसकार के दौरान फलकनाज पहुँची तो तुनीशा शर्मा के शब को देख कर वो खुद को नहीं रोक पाई वो लगातार बुरे तरीके से रो रही थी फूट फूट करासू बहा रही थी और उन उने भाई को बेगुनाह के रही थी तो आखिर अचानक से फलकनाज का स्टेटमेंट कैसे बदल गया फलकनाज ने स्टेटमेंट बदल कर अचानक ऐसा क्यूं कहा कि तुनीशा शर्मा उनके लिए बहुत ही जादा खास थी और इन सब के लिए जो भी जिम्मेदार होगा उ आप लोगों को क्या लगता है क्या तुनीशा शर्मा के लिए फलकनाज अपने ही प्यारे छोटे भाई के खिलाफ चली जाएंगी क्या सच में जिशान खान जो है वो इन सब के लिए जिम्मेदार है हमें अपने व्यूस कॉमेंट करके आप जरूर बताएं वीडियो को ला